गुद मॉर्निंग तु वाल, I hope you all are fine, so let's start our class, today we will discuss class 4 mathematics page number 133, तो open your 133 page, यह हो गया आपका 133 page, so do you remember in the previous class we will already discuss question number 2, F E तक, तो आप लोकों का question number 2 का E नमबर तक हम लोकों रिभाइच क्लास में already discuss कर चुके हैं, आज हम लोकों रिभाइच क्लास का 2 नमबर का F नमबर से तो open your notebook then right now, देखो यहाँ पर 2 नमबर आपको पूछा था है, subtraction, तो आप लोकों 2 नमबर का E नमबर तक हम लोकों कर चुके हैं, आज हम लोकों F नमबर से करेंगे, तो 735 HG, 31 DG, 9 MG, 46 KG, 17 G, 25 MG, ओके, देन मैं आपको बताई थी, आपको जो भी करना है, उसको पहले आप आपको smallest unit में convert कर लना है, देन उसके बाद उसको आड करेंगे, देन उसके बाद आपको subtraction करना है, तो 735 HG is equal to 735 लिखके आपको 50 MG, 31 DG is equal to 31 लिखके 00 MG, 9 MG is equal to 9 MG, देन उसको आड करने के बाद यह हो जाएगा, 735 03109 MG, ओके, देन 46 KG is equal to 46 लिखके 60 MG, 17 G is equal to 17 लिखके 30 MG, 25 MG is equal to 25 MG, देन उसको आड करने के बाद यह हो जाएगा, 46017025 MG, देन उसको subtraction, difference को, तो पहला number से आपको second number आपको क्या करना है, subtract करना है, subtract करने के बाद यह answer हो जाएगा, 27486084 MG, ओके, तो यह number को आपको क्या करना है, KG, DAG, G और MG में convert करना है, तो 27 KG, 48 DAG, 6G, 84 MG, ओके, देन आपको G number, 105 KG, 3 DAG, 1 DG, 5 MG, 68 KG, 25 DAG, 40 CG, 8 MG, तो सबको पहले आपको क्या करना है, convert करना है, MG में, तो 105 KG is equal to 105 लिखके, आपको यह पर 60 MG, 3 DAG is equal to 3 लिखके, 40 MG, 1 DG is equal to 100 MG, 5 MG is equal to 5 MG, देन इसको आटकरनी के बाद यह हो जाएगा, 10, 50, 30, 105 MG, इसको आटकरनी के बाद यह हो जाएगा, 68 KG is equal to 68 KG, 60 MG, 25 DAG is equal to 25 KG, 40 MG, 40 CG is equal to 400 MG, देन आपका लास्ट यूनिट आपका है, 8 MG is equal to 8 MG, देन इसको आटकरनी के बाद यह हो जाएगा, 68, 250, 40, 8 MG, देन डिफरेंस इसको क्या होगा, पहला नंबर से आपको second नंबर आपको क्या करना है, subtract करना है, तो पहला नंबर आपका है, 10, 50, 30, 105 MG, more subtract, 68, 250, 40, 8 MG, ठीके, देन उसको बाद अंसर हो जाएगा, 36, 27, 96, 97 MG, देन यह नंबर को आपको करना है, किसमें KG, DAG, DG और MG में, तो यह हो जाएगा, 36 KG, 77 DAG, 96 DG, 97 MG, ओके, देन आपका last नंबर, 2 नंबर का last नंबर, 97 KG, 603 G, 14 MG, 690 HG, 7 DAG, 501 CG, 7 MG, देन इसको करना है, किसमें, MG में, तो 97 KG is equal to 97 LK, 60 MG, 603 G is equal to 603 LK, 30 MG, 14 MG is equal to 14 MG, देन उसको आपकाने के बाद यह हो जाएगा, 97603014 MG, ओके, देन आपका second unit है, 690 HG is equal to, इसको भी करन्बर करना है, किसमें, MG में, तो 690 लिखके, यांपर, 50 MG, 7 DAG is equal to, 7 लिखके, 40 MG, 501 CG is equal to, 501 10 MG, 7 MG is equal to, 7 MG, देन आड करने के पाद यह हो जाएगा, 9, sorry, 690 75017 MG, देन डिफरेंस आपका, पहला नमबर से यह नमबर को आपको सप्रार करना है, तो यह आंसर हो जाएगा, 28527997 MG, देन यह unit को आपको कनवड करना है, किसमें, KG, G और MG में, तो यह हो जाएगा, 28 KG, 527 G, 997 MG, ओके, देन, 3 नमबर आपका, कोश्चीन पुछा है, write the product in each case, use your notebook for solution, इसको यह आपका पहला number, आपका one number था आपका addition, इसको इसको पहला नमबर आपका था, subtraction, थार्ड नमबर आपका है, product, product means आपका multiplication, तो 3 नमबर का A number, कोश्चीन नमबर ए, 5 KG, 2 HG, 7 DAG, 4 G, multiply 9, तो इसको क्या करना है पहले, इसको भी same process, आपका equal process रहेगा, सबको convert करना है, gram मतलए smallest unit में, तो smallest unit यह नमबर में आपको convert करना है, gram में, तो 5 KG is equal to 5000 gram, 2 HG is equal to 200 gram, 7 DAG is equal to 70 gram, 4 G is equal to 4 gram, तो इसको अड़ करने के बाद यह हो जाएगा, 5274 gram, then multiply G, 9, तो इसको आणसर हो जाएगा, 47466 gram, तो इसको आपको convert करना है, KG, HG, DAG, G में, तो 47 KG, 4 HG, 46 DAG, 6 G, second number आपका है, 8 KG, 6 HG, 3 DAG, 1 G multiply 6, okay, तो इसको convert करना है, gram में, 8 KG is equal to 8000 gram, 6 HG is equal to 600 gram, 3 DAG is equal to 30 gram, 1 G is equal to 1, तो इसको आट करने के बाद यह हो जाएगा, 8631 multiply 6 is equal to 51786 gram, okay, then आपका C number, then इसको convert करने के, यह हो जाएगा, 51 KG, 7 HG, 8 DAG, 6 G, 3 number आपका 6, 3 KG, 7 HG, 5 G, 8 DG, multiply 7, तो 3 KG is equal to 3000 DG, सबको convert करना है, DG में, 7 HG is equal to 7000, 3 KG is equal to 3 लिके 4 0 DG, 7 HG is equal to 7000 DG, 5 G is equal to 50 DG, 8 DG is equal to 8 DG, उसको आट करने के बाद यह हो जाएगा, 37058 DG, multiply 7 is equal to 259406 DG, then इसको convert करेंगे, KG, HG, G और DG में, 25 KG, 9 HG, 40 G, 6 DAG, sorry 6 DG, then next class में हम लोगों C number से करेंगे, sorry D number से करेंगे, thank you, have a nice day.